नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel examanubhav पर। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से जो लेटेस्ट अपडेट आ रही है वो है Junior assistant से लेके और एग्ज़ाम डेट को लेके, क्योंकि फ्रेंड्स जो आयोग ने एग्ज़ाम अनाउंस कर दी है, एग्ज़ाम डेट अनाउंस कर दी है, उसके बारे में जो नोटिफिकेशन है उसके संबंध में आपको जानकारी देंगे। वीडियो को लाइक करके साझा कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं आवश्यक सूचना है आपकी, और जो कि आज की डेट में है सत्रह आठ दो हज़ार, सॉरी यहाँ पे जो आज है सत्रह तारीख, और ये जो एग्ज़ाम डेट आयोग ने दी है यानी इस कनिष्ठ सहायक, यहाँ पे लगभग लगभग इकतालीस हज़ार सैंतीस अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में बैठेंगे और एक पाली में ही ये परीक्षा कंडक्ट करवाई जाएगी। सत्ताईस अगस्त दिन प्रस्तावित किया गया है, इस दिन ये परीक्षा प्रस्तावित है और इसका जो टाइमिंग है दस से बारह है। और यहाँ पे जब एडमिट कार्ड आएंगे, यहाँ पे दिया गया उक्त परीक्षा प्रवेश पत्र निर्गत किए जाने के संबंध में अभ्यर्थियों को वेबसाइट के माध्यम से पृथक से यथासमय सूचित किया जाएगा। तो हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अलग से पृथक से इसके बारे में सूचित किया जाएगा और इस संबंध में आपको हमारे चैनल के माध्यम से भी इसका वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट दी जाएगी। इसलिए पुनः मैं कह रहा हूँ आपसे कि चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करके साझा कर दें। और हाँ, टेलीग्राम चैनल पे यदि आप हैं तो टेलीग्राम चैनल पे Examanubhav चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और भी क्वेरी और भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमें अवश्य कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। इस पिछले वीडियो में मैंने आपसे बताया था कि जो पीटी का एग्ज़ाम है, क्योंकि वहाँ पे अभ्यर्थी जो कमेंट कर रहे हैं कि पीटी का जो एक बेसिक कट ऑफ होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि एक बेस कट ऑफ होने से उन अभ्यर्थियों को भी मौका मिलेगा जो एक दो नंबर जिनके कम आते हैं, ठीक है। आप, मैं हर वीडियो में कहता हूँ कम से कम आप पचासी मार्क्स वालों को बुलाएं, मगर एक आधार कट ऑफ अवश्य इसकी निर्धारित करें, क्योंकि अभ्यर्थी एक बार मेहनत करता है और पचासी मार्क्स पचहत्तर मार्क्स जो भी लाता है उसके बाद क्वालिफाई तो कर जाता है, मगर वो ही अभ्यर्थी हर जगह हर एग्ज़ाम में बैठता है। वो अभ्यर्थी अवश्य खुश होते होंगे कि हमने तीन परीक्षाएं में क्वालिफाई किया, मगर आप इतना अवश्य जानिए कि आप एक अपने भाई एक बहन का ही हक खा रहे हो, ठीक है। उसकी सीट खाना मुझे लगता है कि आपको शोभा नहीं देता है। यदि आप दो हज़ार ग्रेड पे की जॉब कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता है कि आपको दो हज़ार ग्रेड पे की जॉब के लिए फॉर्म फिर से पुनः भरना चाहिए। हाँ, बयालीस सौ ग्रेड पे जाइए, अट्ठाईस सौ ग्रेड पे जाइए, चौबीस सौ ग्रेड पे जाइए, अड़तालीस सौ ग्रेड पे जाइए, ये तो माना जा सकता है। पुनः दो हज़ार ग्रेड पे की जॉब चौबीस सौ की कर रहे हैं, फिर चौबीस सौ के लिए विभाग बदलने के लिए, या फिर बयालीस सौ की कर रहे हैं तो विभाग बदलने के लिए, ठीक है, इस विभाग में अच्छी कमाई है, इस विभाग में। टी बेसिकली मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ जो पेट का दो हज़ार तेईस का एग्ज़ाम होना है, यहाँ पे आयोग से मैं निवेदन करूँगा आप लोगों के माध्यम से, आप लोग इस चीज़ को अप्रिसिएट करके आगे फॉरवर्ड करें इस चीज़ को ज्ञापन दें आयोग में, भवन है वहाँ पर जाके आप अपनी बात रखें कि ये जो पीटी का आधार कट ऑफ निर्धारित करें और जिसकी ड्यूरेबिलिटी है ये तय करें, तीन साल पाँच वर्ष। यहाँ पे भर्तियाँ जो है तीन साल लग जाते हैं पूरी होने में, पाँच साल लग जाते हैं। तो यहाँ पे पीटी का एक नॉर्मल ईयर एक साल रख सकते हैं वैधता। तो क्या इसमें आपको शोभा देता है अभ्यर्थियों के साथ क्यों ये छल कर रहे हैं? दूसरी परीक्षाओं में भी बैठने के लिए उसे मौका दीजिए। हर वर्ष पीटी की तैयारी करें, हर वर्ष पीटी की तैयारी करें। तीस लाख पैंतीस लाख अभ्यर्थी फॉर्म डालता है, आपको तो एक अच्छा सा रेवेन्यू जनरेट करने का मौका मिल गया। मगर उन अभ्यर्थियों से पूछिए जिनके पास पैसे नहीं होते हैं, एग्ज़ाम ज़्यादा दूर नहीं जा सकते हैं। किसी अच्छी मेहनत करके एक बार वो एग्ज़ाम क्वालिफाई करता है, अच्छे मार्क्स लाता है, तो फिर वैधता एक, एक साल कम से कम तीन वर्ष दें तो वो अगली अब भर्तियों में भी अपना समय दे पाए। नब्बे मार्क्स लाता है तो कम से कम तीन साल तक उसकी वैलिडिटी बरकरार रहनी चाहिए ना उस नब्बे मार्क्स लाने वाले अभ्यर्थी के लिए। तो इन सभी विषयों को ध्यान में रखते हुए आप इन चीज़ों को आगे फॉरवर्ड करें, आयोग तक अपनी बात रखें। यही जानकारी थी। और भी जानकारी के लिए आप हमसे जुड़े रहें, चैनल पर बने रहें। Thanks for watching. जय हिंद।